हाय फ्रेंड्स, मैं akanksha sharma G.k with Akanksha में आपका स्वागत करती हूँ। मध्य प्रदेश पटवारी और ग्रुप टू के लिए हम प्रबंधन कर रहे थे। प्रबंधन का ये हमारा तेरहवां भाग है और इसकी पीडीएफ भी तैयार हो चुकी है। नाइन्टी रुपीज़ में आप इसको परचेज़ कर सकते हैं, आप मुझे व्हाट्सअप करके। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तीन सौ बत्तीस क्वेश्चन हो चुके थे, हम तीन सौ तैंतीस क्वेश्चन से देखेंगे। एक कला के रूप में प्रबंधन की निम्नलिखित विशेषताएं होना चाहिए। सबसे पहला है प्रयोग, दूसरा है सूक्ष्म अवलोकन। मतलब एक कला जब आर्ट के रूप में आप एक मैनेजमेंट को देखते हैं, प्रबंधन को देखते हैं, तो सबसे महत्वपूर्ण विशेषता कौन सी होती है उसमें कि उसका प्रयोग किस प्रकार से कर रहे हैं, उसको अवलोकन किस प्रकार से कर रहे हैं। दूसरा है प्रबंधन की अवधारणा और सिद्धांतों का प्रयोग। प्रबंधन की जो अवधारणा है उस सिद्धांतों का प्रयोग किस प्रकार से हो रहा है, या सिस्टमेटिक बॉडी। तो इसका आंसर है प्रबंधन की अवधारणा और सिद्धांतों का अनुप्रयोग। एक कला के रूप में प्रबंधन की क्या विशेषता है? प्रबंधन की अवधारणा और सिद्धांतों का अनुप्रयोग। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन एक पेशे के रूप में प्रबंधन की विशेषताओं के अंतर्गत नहीं आता है? देखो, प्रबंधन तीन प्रकार से, एक विज्ञान के रूप में, कला के रूप में और पेशे के रूप में। मान लीजिए तीन प्रकार से प्रबंध जो है काम करता है। अब ये पूछ रहे हैं पेशे के रूप में प्रबंधन की कौन सी विशेषता नहीं है? ज्ञान का विशिष्ट ढांचा, पेशेवर संघ, अप्रतिबंधित प्रवेश या आचार संहिता। तो इनमें से कौन एक पेशे के रूप में प्रबंधन की विशेषताओं के अंतर्गत नहीं आता है? तो कौन नहीं आता है? अप्रतिबंधित प्रवेश। ज्ञान का विशिष्ट ढांचा आता है, पेशेवर संघ भी आता है, आचार संहिता भी आता है। पेशे के रूप में प्रबंधन की विशेषताओं के अंतर्गत कौन नहीं आता? अप्रतिबंधित प्रवेश नहीं आता है। अगला क्वेश्चन है, नियोजन में परिस्थिति का अनुमान लगाना। जो भी परिस्थितियां चल रही हैं नियोजन में उसका अनुमान लगाना क्या होता है? पहला कदम, बीच का कदम या अंतिम कदम? तो नियोजन में परिस्थिति का अनुमान लगाना होता है पहला कदम। क्या होता है? पहला कदम। नियोजन में परिस्थिति का अनुमान लगाना कौन सा कदम होता है? पहला कदम होता है। अगला क्वेश्चन है, सत्यापन के कुल कितने सिद्धांत होते हैं? सात, छः, पाँच या आठ? तो सत्यापन के सिद्धांत होते हैं आठ। सत्यापन के कितने सिद्धांत होते हैं? सत्यापन के आठ सिद्धांत होते हैं। सत्यापन के कितने सिद्धांत होते हैं? आठ। फ्रेंड्स, ये पूरे चौदह सौ तिरसठ प्लस क्वेश्चन तैयार हुए हैं, मैं आपको बता देती हूँ। फ्रेंड्स, इस प्रकार से चौदह सौ तिरसठ प्लस एमसीक्यू तैयार हुए हैं। इसकी ई बुक है नाइन्टी रुपीज़ की। आप इसको इतने अच्छे से इसको बोल्ड बड़े बड़े लेटर में लिखा गया है कि आप इसको पीडीएफ के रूप में भी अपनी प्रैक्टिस कर सकते हैं। नीचे आंसर दिया है, तो आप ये नाइन्टी रुपीज़ लेके ये पूरे पूरे प्रैक्टिस जो क्वेश्चन है उनकी अच्छे से प्रैक्टिस कीजिए। बहुत अच्छे सरल भाषा में इनको तैयार किया गया है और फॉन्ट भी बड़ा रखा गया है ताकि कोई लोग आप लैपटॉप पे पढ़ते हैं या मोबाइल में पढ़ते हैं तो उनको पढ़ने में आसानी रहे। तो आप अगर ये परचेज़ करना चाहते हैं तो आप मुझे व्हाट्सअप कर सकते हैं। जो जैसा है ये नोट्स वैसे ही से मैं आप, आपको पढ़ा रही हूँ।
अगला क्वेश्चन है, इनमें से कौन अस्थायी संपत्ति है? प्राप्त विपत्र, चल संपत्ति, ख्याति या आकांक्षा? तो कौन इसमें से अस्थायी संपत्ति है? तो इसमें से अस्थायी संपत्ति है प्राप्त विपत्र। विपत्र जो प्राप्त होते हैं वो क्या है? अस्थायी संपत्ति है। नियोजन भविष्य को पकड़ने के लिए बनाया गया एक पिंजरा है। क्या बोल रहे हैं? नियोजन भविष्य को पकड़ने के लिए बनाया गया पिंजरा है, यह किसने कहा? मतलब नियोजन को पिंजरा किसने बोला है? नियोजन को पिंजरा किसने बोला है? आपको इस तरह से याद रखना है कि नियोजन को पिंजरा किसने बोला है। ये जितने भी, जिसने भी जो भी बोला होगा नियोजन के बारे में, नियंत्रण के बारे में, प्रबंधन के बारे में, अभिप्रेरणा के बारे में, ये आपको बहुत अच्छे से याद कर लेना है। इसके लिए मैंने आप बहुत सारे ट्रिक वाले वीडियो भी आपके लिए कराए हैं, जिससे आप ट्रिक वाले ट्रिक कर सकते हैं। मैंने करीब तीस प्लस सिद्धांत को भी एक वीडियो में ट्रिक से करवाया है। अगर आप एक बार वीडियो देख लेंगे तो आप कभी ट्रिक नहीं भूलेंगे। लिंक आपको वीडियो में ही मिल जाएगी। आप मेरे चैनल पर जाएंगे तो प्ले लिस्ट में चेक करेंगे तो आपको पटवारी ग्रुप टू फोर नाम से जो नाम मिलेगा उसके अंदर आपको वो वीडियो मिल जाएगा, उससे आपको ये पूरा याद हो जाएगा। तो ये किसने क्या नियोजन भविष्य को पकड़ने के लिए बनाया गया पिंजरा है? न्यूमैन ने कहा, टेरी ने कहा, एलन ने कहा या हर्ले ने कहा? तो ये कहा है एलन ने। किसने कहा है? एलन ने। नियोजन भविष्य को पकड़ने के लिए बनाया गया पिंजरा है, यह कथन किसने कहा है? यह कथन कहा है एलन ने। किसने बोला है? एलन ने बोला है। अंकेक्षण जो होता है, ऑडिट करते हैं, वो किससे मिलके बना होता है? विज्ञान से, कला से या दोनों से? तो अंकेक्षण किससे मिलके बना होता है? दोनों से। अंकेक्षण विज्ञान से भी मिलके बना होता है और कला से भी मिलकर बना होता है। जॉर्ज और टेरी के अनुसार नियोजन के कितने प्रकार होते हैं? जॉर्ज और टेरी के अनुसार नियोजन के कितने प्रकार होते हैं? आठ होते हैं, दो होते हैं, चार होते हैं या छः होते हैं? तो जॉर्ज और टेरी के अनुसार नियोजन के प्रकार होते हैं चार। जॉर्ज और टेरी के अनुसार नियोजन के कितने प्रकार होते हैं? तो जॉर्ज और टेरी के अनुसार नियोजन के चार प्रकार होते हैं। कितने होते हैं? तो जॉर्ज और टेरी के अनुसार नियोजन के चार प्रकार होते हैं। अगला क्वेश्चन है, अंकेक्षण का जो उद्गम स्थान है वो कौन सा है? अंकेक्षण कहाँ से उत्पत्ति अंकेक्षण की हुई थी? अमेरिका से हुई थी, इंग्लैंड से हुई थी, भारत से हुई थी या यूनान से हुई थी? तो अंकेक्षण का जो उद्गम स्थान है वो है यूनान। अंकेक्षण का उद्गम स्थान कहाँ से है? अंकेक्षण की उत्पत्ति कहाँ से हुई थी? तो ये हुई थी यूनान से। कहाँ से हुई थी? यूनान से। निर्णय की प्रक्रिया का एक बहुत बड़ा भाग है, क्या है? समन्वय, नियंत्रण या नियोजन? तो निर्णय की प्रक्रिया का एक प्रमुख भाग क्या है? नियोजन है। निर्णयन की प्रक्रिया का एक प्रमुख भाग कौन सा है? तो निर्णयन की प्रक्रिया का एक प्रमुख भाग है नियोजन। क्या है? नियोजन। निर्णयन, निर्णयन की प्रक्रिया का बहुत बड़ा भाग इनमें से कौन सा है? नियोजन है।
फ्रेंड्स, इसमें लगभग सभी फैक्ट को कवर किया है जो पिछली परीक्षाओं में आए हैं, जो ये आने वाले हैं। हर टॉपिक के कहाँ से क्वेश्चन पूछा जा सकता है, कोई राइटर का नाम है, कोई बुक्स का नाम है, कोई सिद्धांत है, तो सबके एमसीक्यू इसमें कवर किए गए हैं। अगला है परिसीमितता विवेकता की अवधारणा देन है। परिसीमितता विवेकता, George R Terry, Peter F Drucker, Herbert A Simon या आर एस डावर। तो परिसीमितता विवेकता की अवधारणा दी है हर्बर्ट ए साइमन ने। परिसीमितता विवेकता की अवधारणा किसकी देन है? तो परिसीमितता विवेकता की अवधारणा जो है हर्बर्ट ए साइमन की देन है। अगला है प्रमाणकों की जांच कौन करता है? तो प्रमाणक होते हैं उनकी जांच कौन करता है? निरीक्षण, प्रमाणन, प्रमाणक या सभी। प्रमाणकों की जांच कौन करता है? प्रमाणन करता है। प्रमाणकों की जांच कौन करता है? तो प्रमाणकों की जांच करता है प्रमाणन। अगला क्वेश्चन है, निर्णयन द्वारा किसी मापदंड के आधार पर दो अथवा दो से अधिक संभावित विकल्पों में से किसी एक का चयन करना, यह कथन किसने कहा है? निर्णयन द्वारा किसी मापदंड के आधार पर दो अथवा दो से अधिक संभावित विकल्पों, मतलब दो दो हो सकते हैं या दो से अधिक हो सकते हैं, उनमें से किसी एक का चुनाव करना, यह कथन किसका है? टेरी का है, ऑस्डोनल का है या एलन का है? तो ये कथन है एलन का। क्या क्वेश्चन है? निर्णयन द्वारा किसी मापदंड के आधार पर दो या दो से अधिक संभावित विकल्पों में से किसी एक का चुनाव करना होता है, ये किसने बोला है? ये बोला है एलन ने। मतलब निर्णय की परिभाषा दी है उन्होंने। उन्होंने बताया है कि जो निर्णयन होता है उसी के द्वारा हम दो या दो से अधिक संभावित विकल्पों विकल्पों में से किसी एक का चयन करते हैं। तो ये किसने बोला है? एलन ने बोला है। अगला है, गलत संगठन संरचना व्यावसायिक निष्पादन को रोकती है तथा वह यहाँ तक कि उसे नष्ट भी कर देती है, यह कथन किसका है? गलत संगठन संरचना व्यावसायिक निष्पादन को रोकती है तथा यहाँ तक कि उसे नष्ट भी कर देती है, यह कथन किसका है? ड्रकर, टेरी, बैच या एलन। तो गलत संगठन संरचना के मतलब एक ही संगठन के बारे में परिभाषा दे रहे हैं मेनली, और संगठन में गलत संगठन संरचना के बारे में बता रहे हैं, तो ये ड्रकर ने बोला है। गलत संगठन संरचना व्यावसायिक निष्पादन को रोकती है तथा यहाँ तक कि उसे नष्ट कर देती है, यह कथन किसका है? तो यह कथन है ड्रकर का। किसका है? ड्रकर का। ड्रकर ने बोला है कि गलत संगठन संरचना व्यावसायिक निष्पादन को रोकती है और यहाँ तक कि उसे नष्ट भी कर देती है। किसने बोला है? ड्रकर ने बोला है। अगला है, संगठन प्रबंधन की आधारशिला है। संगठन प्रबंधन की आधारशिला है मतलब संगठन जो है ऑर्गेनाइज करना, तो जो ऑर्गेनाइजेशन होता है वो प्रबंध की सबसे मेन है, प्रबंधन का बेस है। ये किसने बोला था? हैने ने बोला था, हेनरी फोर्ड ने बोला था, किलिंग ने बोला था, या लॉन सबरी फ्रिस ने बोला था। तो लॉन सबरी फ्रिस ने ही ये बोला था। किसने बोला था? लॉन सबरी फ्रिस ने ही ये बोला था कि संगठन प्रबंध की आधारशिला है। संगठन प्रबंध की आधारशिला है, ये किसने बोला था? ये लॉन सबरी फ्रिस ने बोला था। किसने बोला? लॉन सबरी फ्रिस ने बोला था। अगला क्वेश्चन है, अनौपचारिक संगठन उतना ही महत्वपूर्ण है जितना कि औपचारिक संगठन, जिसका मुख्य कारण है कि यह अलग-अलग उद्देश्यों एवं मानकों को पूरा करता है, मनोबल का निर्माण करता है, निर्णय से निकट संबंधित है, परिवर्तन का विरोध करता है। अनौपचारिक संगठन उतना ही महत्वपूर्ण है जितना कि औपचारिक संगठन। क्यों है ये उन्होंने बताया, क्योंकि अलग-अलग उद्देश्यों को पूरा करता है, मनोबल का निर्माण करता है, निर्णय से निकट है, ये परिवर्तन का विरोध करता है। औपचारिक संगठन, अनौपचारिक संगठन और औपचारिक संगठन दोनों ही महत्वपूर्ण है, क्योंकि अनौपचारिक संगठन इसलिए भी महत्वपूर्ण है क्योंकि यह मनोबल का निर्माण करता है। क्या कारण हो जाएगा इसका? क्योंकि ये मनोबल का निर्माण करता है। अनौपचारिक संगठन क्यों महत्वपूर्ण है? क्योंकि ये मनोबल का निर्माण करता है। अगला क्वेश्चन है, संगठन रीढ़ है इसका। संगठन किसका रीढ़ है? प्रशासन का, प्रबंध का, नियंत्रण का या विपणन का? तो संग्रहण, संगठन इसमें किसका रीढ़ है? तो संगठन प्रबंध का रीढ़ है। संगठन किसका रीढ़ है? प्रबंध का। नियंत्रण के विस्तार के सिद्धांत के प्रतिपादक कौन है? नियंत्रण के विस्तार, नियंत्रण के विस्तार के प्रतिपादक कौन है? व्हीलर हैं, साइमन हैं, ग्रेकुनाज हैं या फ्योल है। ये देखो मैंने ये सिद्धांत ट्रिक से करवाया है अभी कल परसों, तो मैं बता रही हूँ तीस सिद्धांत मैंने ट्रिक से करवाए हैं। तो मैंने ये नियंत्रण का विस्तार का सिद्धांत भी करवाया है। इसका आंसर है ग्रेक्यूनाज का, बी ए ग्रेक्यूनाज इनका पूरा नाम है। और मैंने ये बताया था इसमें ट्रिक, ट्रिक में आपको नियंत्रण के विस्तार के सिद्धांत के प्रतिपादक में कि जब बीए व्यक्ति कर लेता है तो उसका G.k पे अच्छा नियंत्रण हो जाता है। तो यहाँ पे नियंत्रण की बात करी गई है, बी ए ग्रेकुनाज की बात की गई है, तो आप इसे याद कर सकते हैं। नियंत्रण के विस्तार का सिद्धांत के प्रतिपादक कौन है? बी ए ग्रेक्यूनाज है। अगला है, व्यापारिक स्कंद का सत्यापन आप किस प्रकार करेंगे? प्रतिभूतियों का निरीक्षण करके, मूल्यांकन की जांच करके, प्राप्त व्याप्त की, ब्याज की जांच करके, रोकड़ की गिनती जांच करके। तो व्यापारिक स्कंद का आप सत्यापन किस प्रकार करेंगे? मूल्यांकन की जांच करके। व्यापारिक स्कंद का आप जांच किस प्रकार करेंगे? मूल्यांकन की जांच करके करेंगे।
अगला क्वेश्चन है, बजटरी नियंत्रण प्रणाली में समाहित है। जो बजट की नियंत्रण प्रणाली होती है उसमें क्या-क्या समाहित है? लक्ष्यों का निर्धारण हाँ होता है, लागतों का अनुमान, बजटों का अनुमान, उपयुक्त सभी। तो बजटरी नियंत्रण प्रणाली में क्या समाहित है? बजटों का अनुमान। बजटरी नियंत्रण प्रणाली में क्या समाहित होता है? बजटों का अनुमान करना। नियंत्रण प्रणाली केवल बजट में अगर होता तो उसमें ये सभी हो जाते, लेकिन बजट की नियंत्रण प्रणाली है उसमें क्या शामिल है? बजटों का अनुमान। अंकेक्षण कार्यक्रम का महत्वपूर्ण दोष है। अंकेक्षण जो कार्यक्रम होते हैं उसका महत्वपूर्ण दोष क्या है? जांच स्पष्ट रूप से नहीं की गई है, कार्य यथावत होता है, जांच में कार्य शिथिलता रहती है, यह अधिक खर्चीला होता है। तो इसका महत्वपूर्ण दोष क्या है? इसमें कार्य जैसा है वैसा ही रहता है, कार्य में कोई भी प्रोग्रेस नहीं होती है, कार्य यथावत रहता है। तो अंकेक्षण कार्यक्रम का महत्वपूर्ण दोष क्या है? कार्य यथावत रहता है। फ्रेंड्स, अगर आप पटवारी, पीएससी या किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो आप हमारे करंट अफेयर्स की प्रश्नोत्तरी भी ले सकते हैं। चौदह सौ प्लस एमसीक्यू है इसमें, पूरे छः माह का ये करंट अफेयर्स ही कवर किया गया है। यहाँ से बाहर आपका करंट नहीं जाएगा। आप आराम से इसको लेके और इसकी पीडीएफ निकल पीडीएफ को प्रिंट निकलवा के घर में बैठ के प्रैक्टिस कर सकते हैं। निन्यानवे रुपये की इसकी ई बुक है। इसके अलावा ये आप मध्य प्रदेश करंट अफेयर्स की भी ई बुक ले सकते हैं। उनचास रुपये की ई बुक है, इसमें पूरा साल का करंट अफेयर्स कवर किया गया है। ये हमारे पटवारी के नोट्स है, पूरा पैकेज है ये पटवारी का दस बुकलेट का, जो आठ सब्जेक्ट है उनको ये दस बुकलेट में कवर किया है। सभी टॉपिक इसमें कवर है, चाहे प्रबंधन हो, चाहे गणित हो, चाहे हिंदी हो, विज्ञान हो, व्यापम की परीक्षाओं में पूछे जाने वाले प्रश्न हो, एम पी G.k हो, अंग्रेजी हो या सामान्य ज्ञान हो, सब कुछ इसमें कवर किया है। और सबसे मेन बात, इसके साथ मिलता है आपको ये व्हाट्सएप का ग्रुप। इस व्हाट्सएप के ग्रुप में आपकी तैयारी कराई जाती है, यहाँ महत्वपूर्ण क्वेश्चन भेजे जाते हैं, महत्वपूर्ण अपडेट आपको दिया जाता है। इससे आप अपनी तैयारी को बेहतर बना सकते हैं। सरल से सरल भाषा में आपको क्वेश्चन यहाँ तैयार करवाए जाते हैं। इस प्रकार से ट्रिक दी जाती है कि आपको तुरंत के तुरंत याद हो जाए, चाहे मैथ्स हो, चाहे रीजनिंग हो, चाहे आपका G.k हो, चाहे प्रबंधन हो, चाहे अंग्रेजी हो, अंग्रेजी की वोकेबलरी याद करवाई जाती है। ये ग्रुप आपको एक सिलेक्शन तक ले जाएगा। तो अगर आपने नोट्स लिए हों तो ये आपको ग्रुप मिला होगा। और इस ग्रुप के जो भी स्टूडेंट हैं वो बहुत अच्छे से तैयारी करते हैं, रजिस्टर बना के उस पर लिख कर तैयारी करते हैं और एग्ज़ाम तक, एग्ज़ाम के पेपर तक सब कुछ यहाँ पर दिया जाएगा। तो अगर आप ये लेना चाहते हैं तो आप मुझे ऊपर दिए नंबर पर व्हाट्सएप कर सकते हैं। ये दस बुकलेट आपको इसमें मिलेंगी। साथ में अगर आप ये एम पी जी वार्षिकी लेना चाहते हैं ई बुक तो भी ले सकते हैं। करंट अफेयर्स राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय लेना चाहते हैं ले सकते हैं। और अगर आप हमारे ये प्रबंधन की प्रश्नोत्तरी लेना चाहते हैं, प्रबंधन की प्रश्नोत्तरी यही है जिससे मैं अभी आपको वीडियो करा रही हूँ, यही पीडीएफ आपको मिलेगी। चौदह सौ तिरसठ प्लस क्वेश्चन है। तो अगर आप ये लेना चाहते हैं तो आप मुझे व्हाट्सअप कर सकते हैं।
अगला क्वेश्चन देखते हैं, नेतृत्व के गुण इनमें से कौन कौन से हैं? अनुशासनहीनता, सामाजिक जीवन, अकेले रहन या इनमें से कोई नहीं। तो देखो नेतृत्व में ना अनुशासनहीनता आती है, ना सामाजिक जीवन आता है, ना अकेले रहना आता है। इसका आंसर हो जाएगा इनमें से कोई नहीं। अगला क्वेश्चन है, किसी कंपनी का विशेष अंकेक्षण कराने की जो आज्ञा का अधिकार है वो किसके पास है? किसी कंपनी का अगर अंकेक्षण कराना है तो उसकी आज्ञा का अधिकार किस पे है? केंद्रीय सरकार के पास होता है, राष्ट्रपति के पास होता है, संचालकों के पास होता है या कंपनी के पार्षद के पास होता है? तो किसी कंपनी का विशेष अंकेक्षण कराने की जो आज्ञा का अधिकार है वो होता है कंपनी के पार्षद, जो जो अंतर नियम होते हैं, कंपनी के पास जो अंतर नियम होते हैं, पार्षद नहीं, कंपनी के पास जो नियम होते हैं उनके अंतर्गत विशेष अंकेक्षण कराने की आज्ञा का अधिकार होता है। कंपनी के पास जो अंतर नियम होते हैं उनके अंतर्गत जो नियम बनाए जाते हैं कंपनी के पास, वो उनको अंकेक्षण कराने की आज्ञा का अधिकार है उसके अंतर्गत। नेतृत्व की गुणमूलक विचारधारा के प्रवर्तक कौन थे? नेतृत्व की गुणमूलक विचारधारा के प्रवर्तक थे ऑडवे टीड एवं चेस्टर आई बर्नार्ड। नेतृत्व की गुणमूलक विचारधारा के प्रवर्तक कौन थे? ऑडवे टीड एवं चेस्टर आई बर्नार्ड थे। अगला क्वेश्चन है, अभिप्रेरणा एक आंतरिक लालसा है जो कि व्यक्ति को कार्य करने के लिए प्रेरित करती है या संचालित करती है। अभिप्रेरणा की यह परिभाषा किसकी है? मैकफरलैंड की है, एस आर डावर की है, किम्बल यंग की है। तो अभिप्रेरणा एक आंतरिक लालसा है जो व्यक्ति को कार्य करने की प्रेरित करती है या संचालित करती है। ये परिभाषा किसकी है? अभिप्रेरणा एक आंतरिक लालसा है, इसे याद रखना कि अभिप्रेरणा एक आंतरिक लालसा है। यह परिभाषा किसकी है? लालसा मतलब डावर, याद रखना। अभिप्रेरणा एक आंतरिक लालसा है, यह किसकी है? तो ये है एस आर डावर की। अभिप्रेरणा एक आंतरिक लालसा है तो व्यक्ति को कार्य करने के लिए प्रेरित करती है या संचालित करती है। ये किसकी है परिभाषा? यह एस आर डावर की है। अगला क्वेश्चन है, अभिप्रेरणा की इनमें से क्या विशेषताएं? यह एक सतत चलने वाली प्रक्रिया है या एक मनोवैज्ञानिक प्रक्रिया है, ये व्यक्ति के अंदर से आती है या ये सभी? तो अभिप्रेरणा का ये सभी आंसर हो जाएगा। क्या हो जाएगा? सभी। फ्रेंड, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मेरे व्हाट्सएप, टेलीग्राम, फेसबुक, ट्विटर की लिंक मिल जाएगी, ज्वाइन कर लीजिएगा। अगर अभी तक आपने मेरा व्हाट्सएप ग्रुप ज्वाइन नहीं किया है तो कर लीजिएगा लिंक से। और ये मेरा व्हाट्सएप का नंबर है, अगर आपने आपका नंबर मेरे पास सेव नहीं कराया है तो हाई और अब सेव इट करके अपना नाम भेजिएगा, आपका नंबर मेरे पास सेव हो जाएगा। इसके अलावा akanksha one nine five seven ये मेरी इंस्टा आईडी है, इसको फॉलो कर लीजिएगा, यह भी आपको महत्वपूर्ण अपडेट मिलता रहेगा। साथ में एग्ज़ाम बाद भी हम यहाँ पे बहुत अच्छी अच्छी चीज़ पढ़ेंगे तो और मोटिवेशनल थॉट भी यहाँ पे आपको मिलेंगे, तो इसको ज्वाइन कर लीजिएगा।
अगला क्वेश्चन है, अभिप्रेरणा का एक्स वाई सिद्धांत किसने दिया था, किससे संबंध है? एक्स एवं वाई सिद्धांत का संबंध किससे है? हर्जबर्ग से है। किससे है? हर्जबर्ग से है अभिप्रेरणा का एक्स एवं वाई सिद्धांत। फ्रेंड्स, कोई क्वेश्चन अगर रॉन्ग हो जाता है तो एक बार मेरे को कमेंट बॉक्स में कर कंफर्म कर लीजिएगा, और बाकी मैं एक बार पढ़ करके जो भी अगर कुछ रॉन्ग हो जाता है, मुझसे गलत भूल जाता है तो मैं कमेंट में सही करा देती हूँ। कमेंट भी एक बार चेक कर लिया कीजिए और कमेंट ज़रूर किया कीजिए। आप लोग कमेंट करने में कंजूसी करते हैं, मेरे को आपको जानने का एक ही तरीका है कमेंट, जिससे मैं आप जान पाती हूँ कि कौन मेरे वीडियोस देख रहे हैं, किसको मेरे वीडियोस पसंद आते हैं, तो कमेंट ज़रूर किया कीजिए। अगला है, एक प्रबंधन का, एक प्रबंधक का सबसे पहला कार्य क्या होता है? एक प्रबंधक का सबसे पहला कार्य होता है नियोजन। क्या होता है एक प्रबंधक का सबसे पहला कार्य? नियोजन होता है, ये सबसे पहले कार्य में आता है। सॉरी, योजना होता है, सॉरी सॉरी सॉरी। एक प्रबंधक का सबसे पहला कार्य कौन सा होता है? योजना बनाना। जब योजना होगी तभी तो नियोजन होगा। तो एक प्रबंधन का सबसे पहला कार्य, एक प्रबंधक का सबसे पहला कार्य क्या होता है? योजना बनाना। एक प्रबंधक का सबसे पहला कार्य क्या होता है? योजना बनाना होता है। संचालन प्रशासन का हृदय होता है। संचालन प्रशासन का हृदय होता है, यह कथन किसका है? संचालक प्रबंधक का हृदय हो, हृदय होता है, ये कथन है डेल योडर का। संचालन प्रशासन का हृदय होता है, यह कथन किसका है? यह कथन डेल योडर का है। संचालन प्रबंधन का हृदय होता है, यह कथन किसका है? डेल योडर का है। संगठन प्रबंध की आधारशिला है, यह कथन किसका है? लॉन्सबरी फ्रिस। संगठन प्रबंध की आधारशिला है, यह किसका है? लॉन्सबरी फ्रिस का है। संगठन प्रबंध की आधारशिला है। अगला क्वेश्चन है, नियंत्रण एक तुलना करने की प्रक्रिया है, किससे? वास्तविक निष्पादन की भविष्य के निष्पादन से, वास्तविक निष्पादन की समान उपक्रमों के निष्पादन से, वास्तविक निष्पादन की भूतकालीन निष्पादन से या सभी से। तो निष्पादन एक तुलना करने की प्रक्रिया है वास्तविक निष्पादन की समान उपक्रमों के निष्पादन से। किससे तुलना करते हैं नियंत्रण में? वास्तविक निष्पादन की करते हैं समान उपक्रमों के निष्पादन से। किसमें करते हैं? वास्तविक निष्पादन की समान उपक्रमों के निष्पादन से करते हैं। अगला है, पीटर एवं ड्रकर द्वारा दिया गया विचार क्या है? उद्देश्यों द्वारा प्रबंध, नियोजन द्वारा प्रबंध या समन्वय द्वारा प्रबंध। तो इनमें से कोई भी पीटर ड्रकर द्वारा नहीं दिया गया है, ना उद्देश्य द्वारा, ना समन्वय द्वारा, ना नियोजन द्वारा। अंगूर अंगूरी लता संप्रेषण में कहाँ पे होता है? जो अंगूरी लता या जो ग्रेप वाइन संप्रेषण है वो अनौपचारिक संगठन में होता है। किसमें होता है? अंगूरी लता संप्रेषण अनौपचारिक संगठन में होता है। वैज्ञानिक प्रबंध का सिद्धांत पुस्तक के लेखक कौन है? देखो, वैज्ञानिक प्रबंध का सिद्धांत जो दिया था वो टेलर ने दिया था, लेकिन पूछ रहे हैं कि वैज्ञानिक प्रबंध के सिद्धांत के पुस्तक के लेखक कौन है? तो लेखक हैं फ्रेडरिक विंस्लो। वैज्ञानिक प्रबंध सिद्धांत पुस्तक के लेखक कौन है? वैज्ञानिक प्रबंध सिद्धांत पुस्तक के लेखक हैं फ्रेडरिक विंस्लो। कौन है? फ्रेडरिक विंस्लो है। सो फ्रेंड्स, ये थे हमारे आज के तीन सौ पैंसठ क्वेश्चन। आगे के क्वेश्चन हम नेक्स्ट वीडियो में पढ़ेंगे। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। अगर इसकी पीडीएफ लेना चाहते हैं तो नाइन्टी रुपीज़ देकर आप इसको परचेस कर सकते हैं। Okay friends, thank you.